हेलो गाइस, तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे mukhyamantri kanya utthan yojana के बारे में। इस पे मैं पहले भी एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको रजिस्ट्रेशन करने से रिलेटेड सारा जानकारी दिया था। मैंने उसमें बताया था कि रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपका user id और password आपके मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी पे आएगा। तो मैं जिसका रजिस्ट्रेशन किया था उसका ईमेल आईडी और पासवर्ड आ गया है, user id और password. तो मैं अब उसके आगे का प्रोसेस बताता हूँ। तो उसके आगे का प्रोसेस करने के लिए आपको सिंपली गूगल में आना होगा। गूगल में आने के बाद आपको टाइप करना है मेधा सॉफ्ट ग्रेजुएशन। टाइप करके सर्च करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा। तो यहाँ पे आपको सबसे ऊपर वाले लिंक को ओपन कर लेना है। इस लिंक को ओपन करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा। तो यहाँ पे आने के बाद आपको सिंपली नीचे की ओर आना है। नीचे की ओर आने के बाद आपको अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा। तो यहाँ पे आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टूडेंट का, तो आपको सिंपली स्टूडेंट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन आप कर लिया है, मैंने पहले ही बताया था रजिस्ट्रेशन करने से रिलेटेड। तो अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर आई बटन पे भी वो वीडियो मिल रहा होगा, पहले आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको लॉगिन फॉर स्टूडेंट पे क्लिक करना है। user id और password आ जाएगा तो आपको लॉगिन फ्रॉम स्टूडेंट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे जो user id आया होगा आपको सिंपली उस user id को यहाँ पे डालना होगा और उस आपके मोबाइल नंबर पे पासवर्ड भी आया होगा तो user id और password डाल देना है। उसके बाद जो कैप्चा कोड आपको दिख रहा है आपको सिंपली उस कैप्चा कोड को यहाँ पे फिल कर देना होगा। फिल करने के बाद आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो user id और password डालने के बाद आपको सिंपली लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा। तो यहाँ पे आपको आपका सारा डिटेल्स खुल जाएगा, जैसे कि यहाँ पे आपका नाम खुल जाएगा, फादर्स नेम और P F M S status जो वेरीफाई है वो वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपका स्टेटस दिखा देगा pending for approval of fund from department. तो आपको सिंपली यहाँ पे देख लेना है, अगर आपका कोई, अ, अ, स्टेटस अगर वेरीफाई नहीं होगा, जैसे कि इस केस में आपका सारा स्टेटस वेरीफाई है, अगर आपके केस में जैसे कि बैंक डिटेल्स वेरीफाई नहीं होगा या फिर आधार मिसमैच होगा या फिर कुछ भी इसमें से अगर वेरीफाई नहीं होगा तो आपको वहाँ पे फिर से भरने का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करके और एडिट वाले ऑप्शन पे आपको एडिट कर देना है। जैसे कि अगर आपका बैंक अकाउंट नेम मिसमैच होगा तो आपको यहाँ पे एडिट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको एडिट करके अपना फिर से सही नाम डालना होगा तो आपका फिर वेरीफाई हो जाएगा। जैसे कि इस केस में सारा चीज़ वेरीफाई हो गया है, अब केवल pending for approval of fund from department लिखा हुआ है। कुछ दिनों में ये आपका फंड आ जाएगा आपके बैंक अकाउंट में। आप यहाँ से आके अपना स्टेटस भी देख सकते हैं।
तो ऐसे करके बहुत ही आसानी से आप अपना स्टेटस देख सकते हैं और अगर उसमें आपको वेरीफाई नहीं होगा कुछ तो उसमें फिर से आप अप्लाई कर सकते हैं। इस केस में पूरा वेरीफाई था इसलिए मैं अप्लाई इसमें नहीं करना होगा। अगर आप में, आपके केस में अगर कुछ वेरीफाई नहीं होगा तो आपको फिर से उसको, उस डिटेल्स को डालना होगा। तो होप करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर इस वीडियो में आपको कहीं भी प्रॉब्लम हो, जैसे कि वेरीफाई नहीं हो रहा है या फिर किसी भी प्रकार का आपको प्रॉब्लम हो, तो स्क्रीन पे मेरे टीम का एक व्हाट्सअप नंबर शो हो रहा होगा, आपको सिंपली उस पर अपना व्हाट्सअप प्रॉब्लम व्हाट्सअप करना होगा। तो होप करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।